Recently Samsung ने अपना S23 Ultra launch किया है और अगर आपने उसका advertisement देखा होगा तो उसका main highlight था moon photography उसमें ये दिखाया जा रहा था कि आप moon की भी photo ले सकते हैं 100x zoom करके और आपको वहाँ पे एकदम clear photo मिलेगा, clear output मिलेगा और दोस्तों अगर आप Tech News से थोड़ा बहुत updated रहते हैं तो आपने कुछ videos और कुछ photos देखी होंगी internet पे जिसमें कि ये claim किया जा रहा है कि Samsung का जो ये moon photography है ये जो moon का photo ले रहा है एकदम clear वो fake है और ऐसे ही बहुत सारी allegations लगाई जा रही है Samsung के उपर कि ये moon photography यहाँ पे गलत दिखाया गया है दोस्तो आज की इस video में आपसे यही बात करने वाला हूँ और इस video में आपको कुछ evidence भी दिखाने वाला हूँ इसके बारे में अगर आपको इसके बारे में नहीं बता है तो जल्दी से मैं आपको इसका एक थोड़ा सा background बता देता हूँ दोस्तो Reddit पे कुछ दिन पहले एक post viral हो रहा था जिसमें कि यह लिखा हुआ था कि Samsung Space Zoom Moon Sorts Are Fake आपको यहाँ पे screen पे मैं यह वाला post दिखा दे रहा हूँ तो इस वाले post में यह claim किया जा रहा था कि यह वाला जो photography है moon का यह fake है इसका link भी आपको मैं वीडियो के description में दे दूँगा आप जाके वहाँ से इस post को पढ़ सकते हैं दोस्तो यहाँ पे वो लोगों ने इसके उपर एक experiment किया था कि उन्होंने एक moon का एक blur photo लिया था और उस blur photo को एक screen के बड़े से monitor में उसको लगा दिया था और उस monitor को उन्होंने थोड़ा सा दूर रखा था और room की सारी lights बंद करके और वहाँ पे उन्होंने Samsung S23 Ultra से zoom करके एक photo कीचा था उस blur image की जो उन्होंने monitor पे लगा जा था दोस्तो surprisingly क्या हुआ कि वो जो blur photo थी ना उसकी भी जो image वो लोगोंने capture किया इस Samsung के mobile से उसको quality उस original photo की quality से better मिला दोस्तो Samsung और बहुत सारी company कहती है कि वो लोग AI processing का use करते हैं image की quality को enhance करने के लिए आपने सुना होगा 20MP AI camera, 50MP AI camera, 108MP AI camera तो दोस्तो जो पूरा game छिपा हुआ है ना यह AI जो word है उसके अंदर ही छिपा हुआ है दोस्तो अगर आप कोई भी moon की photo खिचते हैं इस camera से तो AI को इस तरीके से train करके रखा हुआ है और AI के पास इतना सारा data है, करोडो photos का data है moon का वो उस data का use करती है आपके image को process करने के लिए और उसकी मदद से AI को इसके उपर apply करके और आपका जो image का quality है उसको improve कर देती है इस phone में आपको 10X का optical zoom मिल जाता है और उसके उपर आपको digital zoom मिलता है तो यहाँ पे इसके उपर जो भी आपका photos है वो सारा कुछ AI के मदद से उसको enhance किया जाता है आपको 10X का ही optical zoom यहाँ पे मिलता है दोस्तों आप ही यह सोचिए कि यहाँ पे moon photography के जो cameras होते हैं जो equipments होते हैं और जो lenses होती है वो 8,9,10,000 और भी इससे ज़्यादा price के महंगे-mहंगे equipments आते हैं तो यह same feature, same quality आपको एक phone में कैसे मिल सकता है दोस्तों मुझे क्या लगता है कि माली जे कोई भी इंसान को एक photo click करता है तो उसको जब तक अच्छी quality की photo मिल रही है न तब तक कोई भी problem नहीं है क्योंकि main objective क्या है कि आपको एक अच्छी quality का image मिलना चाहिए अगर कोई भी आप photo click कर रहा है उसमें आपको ज़्यादा editing नहीं करनी पड़े और उस photo को आप कहीं भी social media पे या फिर अपने phone में store करके रख सके अब चाहे वो अच्छी photo आपको जो मिल रही है वो AI की processing की मदद से मिल रही है लेकिन कम से कम आपको एक अच्छी photo मिल जा रही है दोस्तों अगर यहाँ पे Samsung ने पहले ही ये सब कुछ clarify कर दिया होता है और उसने बता दिया होता है कि जो भी photography हो रही है यहाँ पे moon की वो AI की मदद से वो processing कर रहा है तो यहाँ पे Samsung के उपर इतना ज़्यादा allegation और इतना ज़्यादा problem नहीं आया होता अभी तक लेकिन दोस्तों यहाँ पे एक problem और है कि जैसे कि माले यह आप moon की photo क्लिक कर रहा है तो AI को तो पता है उसके पास उतना सारा data है और उस photo को वो process करके आपका high quality image दे देगा लेकिन अगर आपको एक normal चीज का photo खीच रहा है या फिर बहुत दूर का कोई mountain का या फिर कुछ एक normal चीज का photo खीच रहा है 100x zoom करके तो आपको वो quality वहाँ पे नहीं मिल पाएगी क्योंकि AI के पास वो सारी चीजों का data नहीं है और वहाँ पे वो उतने अच्छे तरीके से data को process नहीं कर पाएगी और आपका image का quality जो है उतना improve नहीं हो पाएगा इसके उपर आपकी क्या राया है आप comment करके जरूर बताईएगा और इस वाली वीडियो को आप हारे दोस्तों के साथ share कर दीजे जो की claim करते हैं कि उनके phone में photos बहुत अच्छी आती है इस वीडियो में aim करते है 1000 like का तो आप जल्दी से यहाँ पर 1000 like complete कर दीजे मैं मेलता हूँ ऐसे ही मज़दार और interesting नए वीडियो में तब तक के लिए बाबाए